Hello everyone, welcome to sarvoday gurukul. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा सात का साइंस चैप्टर नंबर सोलह प्रकाश, यानी कि लाइट। वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आप लोग ध्यानपूर्वक इस चैप्टर को पढ़िएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे बहुविकल्पी प्रश्न देखने होंगे। जो पहला प्रश्न यहाँ से है अभ्यास प्रश्न का, निम्नलिखित प्रश्नों में सही विकल्प छांटकर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। प्रश्न नंबर का है, उत्तल दर्पण के सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। पहला ऑप्शन है दर्पण की दूसरी ओर, दूसरा ऑप्शन है वक्रता केंद्र पर, तीसरा ऑप्शन है अनंत पर, चौथा ऑप्शन है वक्रता केंद्र तथा मुख्य फोकस के मध्य। तो यहाँ पे उत्तल दर्पण की बात कर रहा है, तो अगर उत्तल दर्पण पर रखी कि इसके सामने कोई वस्तु रखा है तो उसका जो प्रतिबिंब बनता है कहाँ पे बनता है, वो आपका वक्रता केंद्र तथा मुख्य फोकस के मध्य। मान लीजिए उत्तल दर्पण है, ठीक है, यहाँ पे मान लीजिए उत्तल दर्पण है इस प्रकार से, तो यहाँ से कोई अगर उसके सामने कोई वस्तु रखी है यहाँ पे, इसका इस अगर इसको हम पूरा कंप्लीट करते हैं स, स, इस गोली को, तो उसका कहीं ना कहीं इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा और एक फोकस दूरी होगी। सेंटर ऑफ कर्वेचर के राइट हैंड साइड में आपका फोकस दूरी होता है। तो वक्रता केंद्र था मुख्य फोकस के मध्य, यानी कहीं ना कहीं इनके बीच में उसकी जो, जो प्रतिबिंब बनेगा कहाँ बनेगा, एक वक्रता केंद्र और फोकस दूरी के मध्य में बनेगा, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे कह रहा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। प्रश्न नंबर खा, अवतल दर्पण से आभासी सीधा व बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु की स्थिति होगी। मान लीजिए आपके पास कोई अवतल दर्पण है, ठीक है, उससे आपको सीध आभासी सीधा व बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करना है, तो उस वस्तु को आपका, मान लीजिए कोई वस्तु है तो उस वस्तु को आप कहाँ पे रखेंगे, किस प्रकार से आपको प्रतिबिंब प्राप्त हो। पहला ऑप्शन दे रखा है मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच, दूसरा ऑप्शन है वक्रता केंद्र पर, तीसरा ऑप्शन है वक्रता केंद्र के बाहर, या चौथा ऑप्शन है दर्पण के ध्रुव व मुख्य फोकस के बीच। तो आपको ध्यान में रखना है, अवतल दर्पण की बात कर रहा है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे आपका फोकस होगा, यहाँ पे वक्रता केंद्र होगा और पोल यहाँ पे आपका होता है यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में आप अगर वस्तु को रखते हैं, पोल ध्रुव व मुख्य फोकस और पोल के बीच में रखेंगे, तो कहीं ना कहीं आपको जो प्रतिबिंब बनेगा वो किस प्रकार से बनेगा, आभासी सीधा व बड़ा प्रतिबिंब आपको प्राप्त होगा।
प्रश्न नंबर गा, एक दर्पण के सामने खड़ा होने पर आपका दर्पण में प्रतिबिंब हमेशा सीधा प्रतीत होता है। दर्पण होगा, यानी किस प्रकार का दर्पण होगा? पहला ऑप्शन है आप सब समतल दर्पण, दूसरा है उत्तल दर्पण, तीसरा है अवतल, जबकि चौथा है समतल या उत्तल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण। जब उत्तल दर्पण के सामने आप खड़े होते हैं तो कहीं ना कहीं आपका जो प्रतिबिंब होता है वो कैसा प्रतीत होता है, सीधा प्रतीत होता है। आप देखते होंगे जो आपकी गाड़ी के मिरर होते हैं, लेफ्ट राइट में जो लगे होते हैं, साइड मिरर की बात कर रहे हैं, तो वही आप वही आपका क्या होता है, उत्तल दर्पण का होता है। इसलिए उसमें जब पीछे की तरफ हम देखते हैं तो वस्तु हमें सीधी दिखाई देती है। ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो उसको भी आप ध्यान में रखेंगे। प्रश्न नंबर घा, दूर स्थित किसी वस्तु सॉरी दूर स्थित किसी ऊंची इमारत की संपूर्ण ऊंचाई जिस दर्पण से देखी जा सकती है वह दर्पण है। आप देखते होंगे अक्सर जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें लगी लगी होती हैं, वहाँ पे साइड में एक से मिरर लगा रहता है, छोटा सा रखा रहता है। आप देखते होंगे होम गार्ड और सिक्योरिटी गार्ड वहाँ पे लिए रहते हैं। तो उससे हम क्या करते हैं, पूरी बिल्डिंग का अपना उससे आसानी से उसी दर्पण में पूरी बिल्डिंग का हम देख सकते हैं बैठे बैठे वहीं पे, ज़रूरी नहीं कि हम पलट के देखें। तो उसी का नाम यहाँ पूछ रहा है कौन सा दर्पण होता है। पहला ऑप्शन है अवतल दर्पण, दूसरा है उत्तल दर्पण, तीसरा है समतल दर्पण और जबकि चौथा है समतल दर्पण तथा अवतल दर्पण। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये किस प्रकार का दर्पण होता है, आपका समतल दर्पण होता है। इससे हम दूर स्थित किसी बहुत ऊंची जो इमारत होती है उसकी संपूर्ण ऊंचाई हम देख सकते हैं। प्रश्न नंबर अगला है, टार्च, सर्च लाइट तथा वाहनों की हेडलाइट के लिए बल्ब की स्थिति होती है। पहला ऑप्शन है परावर्तन दर्पण के ध्रुव फोकस के बीच, दूसरा है परावर्तन के फोकस के अति निकट, तीसरा है परावर्तक के फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच, चौथा है परावर्तक के वक्रता केंद्र पर। तो जो टार्च होते हैं, सर्च लाइट तथा वाहनों के हेडलाइट के लिए बल्ब की स्थिति क्या होती है, जो परावर्तक होता है ना उसके अति निकट होती है, यानी कि जो परावर्तक तल लगा होता है उसके, यानी कि जो मान लो यहाँ से स्टार्ट होता है तो एकदम बहुत पास में रखते हैं उसके परावर्तक तल से, यानी कि जब यहाँ आगे शीशा शीशा लगा होता है इस प्रकार से जो हमारा सटा होता है तो उसके हम अति निकट रखते हैं, जिससे कि वो क्या होता है कि परावर्तक तल उस लाइट को फैला सके ज़्यादा से ज़्यादा और ज़्यादा एरिया में रोशनी कर सके और लंबी दूरी तक भी जा सके, इसलिए इसको पास में रखते हैं। प्रश्न नंबर टू, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। कुछ यहाँ पे कथन दिए गए हैं जिसमें आपको खाली स्थान मिलेगा, इसको आपको पूर्ण करना होगा, ठीक है।
पहला यहाँ पे कथन है, समतल द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो जो समतल द्वारा बना प्रतिबिंब होता है वो हमारा आभासी होता है, ठीक है। दूसरा है, जो प्रतिबिंब सीधा बनता है उसकी आकृति कैसी होती है? उसकी भी आकृति हमारी आभासी होती है। तीसरा है, यदि आपतन कोण का मान 60 डिग्री है तो परावर्तन कोण का मान कितना होगा? तो उसका मान भी 60 डिग्री होगा। यानी कोई अगर कोई अगर रे इंसिडेंट कर रही है तो अगर उसका अपवर्तन कोण का मान अभिलंब से 60 डिग्री बना रहा है तो परावर्तन के पश्चात भी वो अभिलंब से कितने डिग्री का कोण बनाएगा? वो भी 60 डिग्री बनाएगा। सॉरी, परावर्तन की बात किया गया नहीं, हमने आपतन बता दिया। परावर्तन का मतलब होता है फिर उसी आपतन के बाद पुनः उसी उसी स्थिति में वापस चला जाना, यानी इधर से आपतित हुई उसके बाद वापस पुनः निकल जाना, यानी कि सिक्सटी डिग्री यहाँ पे बनाया तो अभिलंब के साथ सिक्सटी डिग्री यहाँ पर भी बनाएगा। तो इस प्रकार से जितना आपतन पे बनाता है परावर्तन के फलस्वरूप भी उतना ही बनाता है, ठीक है। वो हमने स्नेल का नियम बता दिया था, उसके लिए सॉरी। तो ये आपको ध्यान में रखना है, अगर कोई रे इंसिडेंट करती है, आती है, फिर परावर्तित हो जाती है, तो जो अभिलंब से सिक्सटी डिग्री अगर कोण बना रही है तो अभिलंब से ही परावर्तन के पश्चात भी सिक्सटी डिग्री का ही कोण बनाएगी। प्रश्न नंबर का, दर्पण के ध्रुव व वक्रता केंद्र के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? फोकस दूरी कहते हैं। मान लीजिए कोई इस प्रकार से दर्पण दे रखा है, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, तो आपका एक जो निकलता है सीधे रेखा, उसने पूछा है ध्रुव, दर्पण के ध्रुव व वक्रता केंद्र के बीच की दूरी। यहाँ पे मान लीजिए ध्रुव है, आपका पोल होगा, यहाँ पे वक्रता केंद्र होगी सी, सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहाँ पे आपका फोकस दूरी होता है सेंटर में, ठीक है। जिसको हम बोलते हैं फोकस दूरी, ये होता है वक्रता केंद्र, यहाँ पे होता है पोल। तो उसको क्या बोलते हैं, क्या पूछा गया है? दर्पण के ध्रुव यानी ध्रुव और वक्रता के, के केंद्र के बीच की दूरी को क्या बोलेंगे? फोकस दूरी बोलेंगे, यहाँ की तक की दूरी को। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित में स्तंभ का के कथनों को स्तंभ खा के कथनों से सुमेलित कीजिए। स्तंभ का में दे रखा है उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण का मिलान करेंगे हम इधर। उत्तल दर्पण से क्या कौन सी प्रतिबिंब बनती है हमारी? उत्तल दर्पण से आभासी एवं छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो हम देखते होंगे जो गाड़ी की मिरर लगे होते हैं, अब आपको आभासी रहता है, रियल रहता है, वास्तव का सीधा रहता है, आभासी रहता है, परंतु वस्तु से छोटा होता है। दूसरा होगा समतल दर्पण। जो समतल दर्पण होता है उससे प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो समतल दर्पण से जो प्रतिबिंब बनता है वास्तविक बनता है एवं आभासी प्रतिबिंब बनता है। उसी प्रकार अवतल दर्पण की बात करते हैं तो अवतल दर्पण में आभासी एवं वस्तु से बराबर प्रतिबिंब बनता है या उससे बड़ा बनेगा, ठीक है।
दर्प, आपकी दर्पण की सिर्फ बात करते हैं तो दर्पण में अपारदर्शी होता है, जो हमारा दर्पण कैसा होता है, अपारदर्शी होता है। दूसरा है कांच। कांच क्या होता है? कांच हमारा पारदर्शी होता है, जैसे कि ग्लास हमारा पारदर्शी है, हम एक आर पार देख सकते हैं। अगर हमें दर्पण की बात करता है तो हम देखते होंगे एक साइड में हमारा कलाई किया होता है और एक तरफ से हम देखते हैं जो हम घर में शीशा अपना मुँह चेहरा देखते हैं, उसमें हम किससे दर्पण क्या इस्तेमाल करते हैं, दर्पण इस्तेमाल करते हैं। तो कहीं ना कहीं एक तरफ पेंट होता है तो हमारा दर्पण कहलाता है, वो यानी कि पारदर्शी होता है, सॉरी अपारदर्शी होता है दर्पण, यानी कि हम एक इस पार से उस पार नहीं देख सकते हैं, तो इसलिए हमारा चेहरा दिखाई देता है। जबकि कांच कैसा होता है, कांच हमारा पारदर्शी होता है, जैसे कि आपका कांच का ग्लास या कांच में आपका विंडो जो कांच लगा होता है जो आर पार देख सकते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित कथनों में सही के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का निशान लगाएँ। पहला कथन दे रखा है, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब एक तल में नहीं होते हैं। ये बात तो बिल्कुल गलत हो जाती है, क्योंकि जो आपतित किरण होता है, फिर इसका जो परावर्तित किरण होता है और अभिलंब आपका, तीनों आपको देख रहे होंगे एक तल में यहाँ पे हैं। ठीक है, यही होता है परावर्तन का नियम, यहाँ पे नहीं लगा दिया इसलिए बात गलत हो जाती है, यानी कि इसके सामने हम गलत का निशान लगाएँगे। दूसरा है, परावर्तन के नियम में, नियम से आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो परावर्तन का जो नियम होता है आपतन कोण आफ्टर परावर्तन कोण, यानी अगर ये सिक्सटी डिग्री होगा तो ये भी सिक्सटी डिग्री होगा, परावर्तन के पश्चात भी सिक्सटी डिग्री होगा, यानी जितने डिग्री पे आपका आपतित किरण होगा उसी उतने डिग्री पे आपका परावर्तन किरण होता है। ये बात बिल्कुल सही है, तो इसके सामने सही का निशान लगा देंगे। फिर देखते हैं प्रश्न नंबर तीन, इसमें कथन नंबर थर्ड, परावर्तन का नियम सभी प्रकार के दर्पणों के लिए लागू होता है। बिल्कुल गलत है, सभी प्रकार के दर्पण के लिए परावर्तन का नियम नहीं लागू हो सकता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब को पर्दे पर लिया जा सकता है। अब तो समतल दर्पण से कोई प्रतिबिंब पर्दे पर ले सकते हैं? बिल्कुल नहीं ले सकते हैं, तो ये बात गलत है। अवतल दर्पण से कभी आभासी प्रतिबिंब नहीं बनता है, तो ये बात भी बिल्कुल गलत है, ऐसा हो नहीं सकता है कि आभासी प्रतिबिंब ना बने अवतल दर्पण से। प्रश्न नंबर पाँच, गोलीय दर्पण के लिए ध्रुव, वक्रता केंद्र, मुख्य फोकस तथा मुख्य अक्ष की परिभाषा दीजिए, रेखा चित्र बनाकर इसकी स्थितियों को प्रदर्शित कीजिए। तो एक आपको गोलीय दर्पण ले लेना है, इनमें इन इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को आपको याद करना है। वेरी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, हर बार हर एग्जाम में आपको पूछने को देखने को मिलता है इस प्रकार से प्रश्न। तो अगर आप जानते रहेंगे वक्रता केंद्र क्या होता है, वक्रता त्रिज्या क्या होती है, ध्रुव क्या होता है, फोकस दूरी क्या होती है, इस सब के बारे में अगर आप जानते रहेंगे तो ही आप इस प्रकार के प्रश्नों को कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे डिफाइन करना है ध्रुव। ध्रुव क्या होता है, इसमें लिखेंगे गोली दर्पण के, गोली दर्पण में परावर्तक तल के मुख्य बिंदु P को हम क्या कहते हैं, ध्रुव कहते हैं। मान लीजिए हमारा गोलीय दर्पण है, तो जो हमारा परावर्तक तल ये होता है, हमारा ये परावर्तक तल यहाँ से परावर्तित हो रहा है, तो ये जहाँ पे पॉइंट हमारा मिलता है पी, इसको हम बोलते हैं ध्रुव, ठीक है। फिर उसके बाद अगला हमारा पॉइंट बनता है वक्रता केंद्र। तो गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले के कटे हुए भाग होते हैं उस गोले के केंद्र को वक्रता केंद्र कहते हैं। मान लीजिए अब इसी हम या तो आधा गोली था, इसको बढ़ा कर मिला दिए हमने, तो इसका आप सेंटर अब यहाँ पे मिलेगा कहीं ना कहीं इस गोले का। तो यही जो सेंटर हमारा मिलता है जिस पॉइंट को, उसी को हम बोलते हैं वक्रता केंद्र या सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं, ठीक है। ये चीज़ समझ में आया? ये सी, इसको हम बोलते हैं सी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम पी से, पोल को। अब हमारा वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या हमारी क्या कहलाती है? ये हमारा सेंटर हो गया, केंद्र हो गया। दर्पण के ध्रुव से वक्रता केंद्र की दूरी को गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। तो दर्पण के ध्रुव से वक्रता केंद्र की दूरी, यानी यहाँ से यहाँ तक की दूरी आपको जो दिख रही है, यही हमारी क्या कहलाती है, जो केंद्र बोलो या वक्रता त्रिज्या बोलो। त्रिज्या की बात कर रहा है तो त्रिज्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी वहाँ तक की, यानी त्रिज्या तुम्हारी यही होती है ना। अगर कोई हम सर्कल ले लिए तो यहाँ तक की दूरी हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर है, केंद्र बिंदु है, और यहाँ से ध्रुव से लेकर के यहाँ से हम मानते हैं यहाँ से यहाँ तक की जो हमारा पोल होगा, यहाँ पे पोल हो जाएगा। पोल से और इनके बीच की दूरी हमारी क्या कहलाती है, वक्रता त्रिज्या कहलाती है। ये आपको मालूम होगा, यानी कि हम कह सकते हैं सीपी, ठीक है। फिर उसके बाद मुख्य फोकस इंपॉर्टेंट है। मुख्य फोकस हमारा कहाँ पे होता है, यानी इसके जो हमारा वक्रता त्रिज्या होती है उसका अगर हम हाफ कर देते हैं, जिस पॉइंट पे हाफ होता है, आधा होता है ना, उसी को हम बोलते हैं फोकस। तो आइए इसको साइंस के लैंग्वेज में पढ़ लेते हैं। साइंस, साइंस के लैंग्वेज में यहाँ पे लिखा हुआ है, मुख्य अक्ष के समांतर दर्पण पर आपतित किरण परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है वही हमारा अवतल दर्पण में पीछे या पीछे बढ़ाए जाने पर मुख्य अक्ष पर मिलती है। उत्तल दर्पण पर, उत्तल दर्पण में देखते हैं तो उस बिंदु को गोलीय दर्पण का मुख्य फोकस कहते हैं। तो सीधा से सिंपल बात है, हम कह सकते हैं जो हमारा तेज वक्रता तेज वक्रता केंद्र होता है, अगर उसका हम आधा कर देते हैं, वक्रता त्रिज्या का अगर आधा कर देते हैं तो जिस पॉइंट पे ये कटता है वही हमारा फोकस कहलाता है। फिर उसके बाद हम देखते हैं मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष हमारा क्या होता है, दर्पण के ध्रुव को ध्रुव और वक्रता केंद्र सर केंद्र से होकर जाने वाली रेखा को दर्पण का मुख्य अक्ष कहते हैं, जिसको हम पी सी रेखा या मुख्य अक्ष कहते हैं। तो हमारा जो ये इस प्रकार जो सीधी रेखा निकल रही थी वाली, ये हमारा क्या कहलाता है, जो कि दर्पण के ध्रुव वक्रता केंद्र और आपका फोकस दूरी से होकर के जाती है जो रेखा, उसको बोलते हैं मुख्य अक्ष की रेखा। यहाँ पे चित्र के माध्यम से दिखाया गया है अवतल दर्पण और यहाँ पे चित्र के माध्यम से दिखाया गया है उत्तल दर्पण का फोकस, ठीक है।
यानी कोई अगर हम उत्तल, अगर हम अवतल दर्पण की बात करते हैं तो कोई अगर अब रे हम गुजारते हैं कोई वस्तु से तो क्या होता है कि ये आती है टकरा करके हर फोकस बिंदु से निकल रही है, ठीक है। ये जा करके फिर पुनः वापस आ गई, टकरा करके ये गई, फिर टकरा करके वहाँ पे चली, वापस चली गई। इस प्रकार से आप देख रहे होंगे एक ही बिंदु पर काट रही है, कौन सा बिंदु है वो आपका फोकस बिंदु। उत्तल दर्पण में देखते हैं तो इसमें क्या होता है कि ये आपकी गई, उसके बाद यहाँ से आपकी रे पास हुई, यहाँ से तो गई वापस, यहाँ से टकरा के वो पुनः वापस चली गई, लेकिन ये इसने काटा नहीं तो इसको पीछे पीछे डॉट करके मिलाए, ये यहाँ पे आई, इस पर इस तल, तल से टकरा करके पुनः वापस आ गई, लेकिन उसको हमने डॉट करके पीछे मिलाया, ये वाले टकराई फिर वापस इसी टकरा कर यहीं से वापस चले गई ध्रुव से, लेकिन इसको हमने आगे डॉट करके बढ़ाया तो ये तीनों किस पॉइंट पे काटे, आपके फोकस बिंदु पर काटे। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे स्पष्ट करना था। प्रश्न नंबर सिक्स, निम्नलिखित में अंतर स्पष्ट कीजिए। वास्तविक तथा आभासी प्रतिबिंब। तो वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है और आभासी प्रतिबिंब क्या होता है, इनको एक अंतर के माध्यम से आपको यहाँ पे बताना है, कौन कौन से अंतर दोनों के बीच में होते हैं। उत्तर में लिखेंगे वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब में निम्नलिखित अंतर हैं। वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है और आभासी प्रतिबिंब क्या होता है, आइए देखते हैं। पहला अंतर यहाँ पे दे रखा है, यह पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। जो वास्तविक प्रतिबिंब हमारा होता है उसको हम पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि हमने कोई सिनेमा हॉल में कोई पिक्चर देख रहे होते हैं तो हमारा क्या कहलाता है, वास्तविक प्रतिबिंब कहलाता है, यानी कि रियल इमेज कहलाता है। जो हमारा हमारा जो आभासी प्रतिबिंब होता है इसे हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं। दूसरा ऐसे में अंतर होता है या सदैव उल्टा बनता है, जबकि हम अगर आभासी की बात करते हैं तो आभासी वाला हमारा सदैव सीधा बनता है। तीसरे अगर तीसरे वास्तविक की बात करें, वास्तविक प्रतिबिंब में तीसरा अंतर क्या है, इसके बनते समय अपवर्तित या परावर्तित किरणें वास्तव में एक बिंदु पर मिलती हैं। अगर हमारा वास्तविक प्रतिबिंब बनता है तो कहीं ना कहीं जो हमारा अपवर्तित किरण होती है और परावर्तित किरण होती है कहीं ना कहीं जाकर के एक पॉइंट पे मिलेगी, जैसे आपने देखा पहले फिगर में ऊपर यहाँ पे। जबकि दूसरे में अगर देखते हैं इसमें इसके बनते समय अपवर्तित अथवा परावर्तित किरणें किसी बिंदु पर मिलती नहीं है बल्कि मिलती हुई प्रतीत होती हैं। तो ये दोनों यहाँ पे फिगर आपको समझने में बेहतर सम, आपको बेहतर तरीके से समझा सकते हैं। यानी कि परावर्तन के बाद आपतित किरण और उसके बाद परावर्तित किरण कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं एक पॉइंट पे मिल रही होंगी। ये आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है, ये आपका वापतित किरण है, ये परावर्तित किरण है, ये आपका आपतित किरण है, ये पुनः परावर्तित, यानी कहीं ना कहीं एक दूसरे से वास्तविक वास्तव में काटती हुई दिखाई दे रही हैं। आपको दिख रहा होगा वास्तव में काट, वास्तव में ये काट रही हैं, पर हम यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे अगर हम ये, ये इधर वाला सब मिटा दें, इधर वाला लाइन अगर हम काट दें तो आप देख रहे होंगे ये आपतित किरण है, ये परावर्तित होने के बाद इधर चली गई, ये आपतित था पुनः परावर्तित होने के बाद उसी माध्यम से वापस लौट गई, ये आपतित किरण फिर पुनः परावर्तित होने के बाद इधर, इधर मिल गई। लेकिन हम इसको आभासी तरीके से यानी डॉट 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 करके मिलाते हैं तो हमारा कहीं ना कहीं मिलती हुई प्रतीत होती है आपकी, जबकि यहाँ पे आपको रियल में दिख रही है, तो यानी कहीं ना कहीं वास्तविक चीज़ें हैं या आपकी आभासी चीज़ें हैं।
तो आई आपको आशा करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आएगी क्या अंतर थे दोनों में। दूसरी प्रकार से खा देखते हैं अवतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण में क्या अंतर होता है। पहले लिख लेंगे अवतल दर्पण, दूसरे में लिख लेंगे उत्तल दर्पण। पहला यहाँ पे अंतर है प्रतिबिंब सीधा एवं उल्टा बनता है, दूसरे में प्रतिबिंब सदैव सीधा बनता है। इसमें देखते हैं सीधे बनने वाले प्रतिबिंब आभासी एवं उल्टे बनने वाले प्रतिबिंब वास्तविक होते हैं। इसमें प्रतिबिंब आभासी बनता है। इसमें देखते हैं प्रतिबिंब का आकार वस्तु की स्थिति पर निर्भर करता है, जबकि इसमें देखते हैं तो प्रतिबिंब का आकार वस्तु से छोटा बनता है। तो यानी जो हमारा उत्तल होता है कैसा होता है, छोटा हो सकता है, आभासी हो सकता है, प्रतिबिंब सदैव सीधा बनता है इसमें। जबकि अवतल की बात करते हैं तो प्रतिबिंब सीधा एवं उल्टा बन सकता है। सीधा सीधे बनने वाले प्रतिबिंब आभासी एवं उल्टे बनने वाले प्रतिबिंब वास्तविक होते हैं। प्रतिबिंब का आकार वस्तु की स्थिति पर निर्भर करता है, बड़ा और छोटा हो सकता है। प्रश्न नंबर सात, समांतर प्रकाश किरण, आभासी अभिसारी प्रकाश किरण तथा अपसारी प्रकाश किरण पुंज का सचित्र वर्णन कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट। अभिसारी प्रकाश किरण किसे कहते हैं, अपसारी प्रकाश किरण किस पुंज किसे कहते हैं, इसको हम समझते हैं। पहले हेडिंग आप डालेंगे समांतर प्रकाश किरण क्या होती है। तो यहाँ पे पहला आपको फिगर बना के दिखाया गया है। लिखेंगे इसमें जिस प्रकाश किरण पुंज की प्रत्येक किरण समांतर होती हैं उसे समांतर प्रकाश पुंज कहते हैं। यानी कि जिस प्रकाश किरण की पुंज जो होती है प्रत्येक पुंज की प्रत्येक किरण क्या हो समांतर हो, यानी कि एक दूसरे से कभी टच कट ना करें, तो उसको हम बोलते हैं समांतर प्रकाश पुंज। दूसरा होता है प्रश्न नंबर बा, अभिसारी प्रकाश किरण। अभी मतलब क्या होता है, जिस प्रकाश किरण की पुंज प्रत्येक किरण किसी एक बिंदु पर मिलती है उसे अभिसारी कहते हैं। यानी कहीं ना कहीं आकर के एक पॉइंट पे मिल जाए, ठीक है, तो इस पॉइंट को बोलेंगे अभिसारी, ठीक है। पर अगर अपसारी की बात करता है तो किसी एक पॉइंट से इसमें लिखेंगे जिस प्रकार किरण पुंज की प्रत्येक किरण किसी बिंदु से फैलती हुई प्रतीत होती है उसे अपसारी प्रकाश किरण पुंज कहते हैं। यानी कोई पॉइंट होगा वहाँ से कोई प्रकाश निकल रही होगी और फैलती हुई प्रतीत होंगी, तो इस प्रकार के प्रकाश पुंज को हम क्या कहते हैं, अपसारी। यहाँ पे फैल फैलती हुई बात कर रहा है, जबकि वहाँ पे सिकुड़ती हुई बात हुआ था। इसमें किसी किसी पॉइंट पे आकर के मीट कर रही है, जबकि इसी पॉइंट से निकल करके बाहर की तरफ फैल रही हैं। तो ये हमारा अपसारी हो गया, ये हमारा अभिसारी हो गया, ये हमारा समांतर प्रकाश किरण पुंज हो गई। तो आशा करता हूँ तीनों में आपको तीनों चीज़ें आपको समझ में आएंगे। उसके बाद प्रश्न नंबर आठ देखते हैं। अवतल दर्पण का फोकस वास्तविक है जबकि उत्तल दर्पण का फोकस काल्पनिक है, स्पष्ट कीजिए। जो हम बोलते हैं कि जो हमारा अवतल दर्पण होता है उसका जो फोकस होता है वो कैसा होता है, वास्तविक होता है। जबकि हम अगर हम बात करते हैं उत्तल दर्पण की तो उसका जो फोकस होता है वो कहता कैसा होता है, काल्पनिक होता है। इसी चीज़ को आपको यहाँ पे स्पष्ट करना है। तो उत्तर में देखते हैं, जब दर्पण के पीछे किरणें उत्पन्न होती हैं तो उन्हें बिंदीदार रेखा का उपयोग करके संकेत दिया जाता है। इसका मतलब यह है कि काल्पनिक या आभासी हैं, ठीक है। ये क्या होती हैं? काल्पनिक जगह अगर हम बिंदु से किसी चीज़ को मिलाते हैं इस प्रकार से तो इसका मतलब क्या होता है हमारा, या तो काल्पनिक है या आभासी है, ठीक है। इसलिए अवतल दर्पण का फोकस वास्तविक है, जबकि उत्तल दर्पण का फोकस क्या होता है आपका, उस वो काल्पनिक होता है। रीजन क्या आपने देखता हो, देखे होंगे जो लाइट जो वास्तव में काट रही हैं रेखाएँ सीधी सीधी, कुछ में डॉटेड नहीं है और आपकी वास्तविक कहलाती हैं, जबकि आपकी जिसमें डॉटेड रेखाएँ बनती है उसको हम बोलते हैं काल्पनिक। प्रश्न नंबर नौ, प्रश्न नंबर नौ दिया गया यहाँ पे, किसी अवतल दर्पण को ध्रुव तथा फोकस के बीच रखी गई वस्तु का दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब को प्रदर्शित करने के लिए आवश्यक किरण आरेख बनाएँ। अभी तक आपको ये चीज़ें समझ में आई हुई होंगी। तो आपको अवतल दर्पण की ध्रुव तथा फोकस के बीच रखी वस्तु का आपको एक प्रतिबिंब बनाना है और उसको प्रदर्शित करना है आरेख के माध्यम से। ये कार्य विद्यार्थी स्वयं करेंगे। प्रश्न नंबर टेन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। उस दर्पण का नाम लिखिए जिसमें वस्तु के आकार का आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो आपको मालूम है आभासी प्रतिबिंब किसमें बनता है, अवतल दर्पण में, तो आप इसको आसानी से बता सकते हैं। उत्तल दर्पण के मुख्य फोकस की परिभाषा दीजिए। मुख्य फोकस कहाँ पे होता है आपको मालूम होगा, तो इसमें लिखेंगे उत्तर में, उत्तल दर्पण की मुख्य अक्ष पर बिंदु के रूप में परिभाषित किया जाता है। वहाँ प्रतिबिंब के बाद मुख्य दूरी के समांतर यात्रा वाली किरणें मिलती हैं। प्रश्न नंबर का, स्ट्रीट लाइट में प्रयोग किए जाने वाले दर्पण का नाम। तो स्ट्रीट लाइट में हम उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। दर्पण के पृष्ठ पर, पृष्ठ भाग पर चांदी की कलई की जाती है, क्यों? जो दर्पण का पृष्ठ भाग होता है उस पर चांदी की कलई क्यों की जाती है? उत्तर में लिखेंगे, दर्पण के पृष्ठ भाग पर यानी पीछे वाले भाग पर चांदी की कलई कर देने पर अंदर की सतह चमकीली दिखाई देती, दिखने लगती है। प्रकाश का परिवर्तन इसी अंदर वाली चमकदार सतह से होता है, यानी जो प्रकाश का परिवर्तन होता है, जो हमारा मान लीजिए शीशा इतना मोटा है, हम यहाँ पे कलई किए हैं, तो ये नहीं कि यहीं से ये टकरा कर वापस चला गया, यहीं से परावर्तन हो जाएगा, ये यहाँ पे जाएगा, अंदर से टकरा कर परावर्तित होगा जहाँ पे कलई की होती है। प्रश्न नंबर अगला है, उत्तल एवं अवतल दर्पण को गोलीय दर्पण कहते हैं क्यों? जो हमारा उत्तल और अवतल दर्पण होता है उसको हम गोलीय दर्पण के नाम से जानते हैं, ऐसा क्यों? तो उत्तर में लिखेंगे, गोलीय दर्पण वैसा दर्पण होता है जिसकी परावर्तक सतह कांच के खोखले गोले का हिस्सा होती है। इसी खोखले गोले से उत्तल या अवतल दर्पण का निर्माण होता है। इसी कारण उत्तल या अवतल दर्पण को गोलीय दर्पण कहते हैं। तो कहीं ना कहीं जो हमारा ये अवतल दर्पण होता है और उत्तल दर्पण होता है, इसका निर्माण किससे होता है? गोलीय दर्पण से होता है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं? गोलीय दर्पण कहते हैं।
तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर ग्यारह, किसी समतल दर्पण में किस कोई प्रकाश किरण लंबवत आपतित हो तो परावर्तित किरण के चित्र द्वारा प्रदर्शित कीजिए। मान लीजिए कोई समतल दर्पण में कोई प्रकाश किरण है वो लंबवत आपतित हो तो इसको आप विद्यार्थी स्वयं करेंगे। लंबवत होने पर ज़ाहिर सी बात है वो पुनः उसी उसी माध्यम में वापस चला जाता है। इसको आप कर लीजिएगा, बना दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। प्रश्न नंबर बारह है, उत्तल दर्पण के मुख्य फोकस की परिभाषा दीजिए अथवा आवश्यक किरण आरेख बनाइए। उत्तल दर्पण के वक्रता केंद्र और उत्तर में लिखेंगे, उत्तल दर्पण के वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच को मुख्य फोकस कहते हैं। यानी जो हमारा वक्रता केंद्र होता है और ध्रुव होता है उनके बीच को हम क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं। इसे हम एफ से एफ के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, यानी प्रदर्शित करते हैं, और आपका आरेख यहाँ पे बनाकर दिखाया गया है। ठीक है, इस प्रकार से बना लेंगे। प्रश्न नंबर खा, परावर्तन के नियम को लिखिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो आपको हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको आप लिख लीजिएगा। उत्तर में देखते हैं परावर्तन के नियम। पहला नियम यहाँ पे दे रखा है, आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है, पहला नियम परावर्तन का कहलाता है, जो हमारा आपतित किरण होता है ये हमारा अभिलंब होता है, ये आपतित किरण हो गया और ये परावर्तित किरण हो गया और ये अभिलंब, तीनों आप देख रहे होंगे एक ही तल में है। ठीक है, ये फर्स्ट नियम है। उसके बाद दूसरा हमारा नियम होता है आपतन कोण, यानी कि एंगल आई, इसको इंसिडेंट रे बोलते हैं। परावर्तन कोण यानी reflect angle, angle of R के बराबर होता है, यानी कि angle I equal to angle R. ठीक है, ये दोनों बराबर होते हैं। कहने का तात्पर्य यहाँ पे यह है, मान लीजिए कोई इंसिडेंट रे होती है, यानी से ये निकली परावर्तन के बाद, ये आपकी निकली यहाँ पे आई, उसके बाद परावर्तित हुई तो ये आपके इंसिडेंट अब आई कहलाता है, ये आपका कहलाता है आर, यानी I angle I equal to angle R, ये दोनों कितने होंगे सेम। अगर ये चालीस हो गया तो चालीस, ये पैंतालीस तो पैंतालीस। तो यहाँ पे आपको एक फिगर के माध्यम से उत्तल दर्पण का फिगर बनाया गया है, उसको समझ सकते हैं। प्रश्न नंबर तेरह, पार्श्व परिवर्तन क्या है? समतल दर्पण से बने प्रतिबिंब पार्श्व परिवर्तन दर्शाएँ। तो उत्तर में लिखेंगे, आप जब आप समतल दर्पण के सामने खड़े होकर अपना दायां हाथ हिलाते हैं तो आपका प्रतिबिंब का बायां हाथ हिलता हुआ दिखाई देता है। इस घटना को पार्श्व परिवर्तन कहते हैं।
प्रश्न नंबर खा, अंग्रेजी वर्णमाला के किन किन अक्षरों के समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब, प्रतिबिंबों में पार्श्व परिवर्तन प्रतीत नहीं होता है। तो हम देखते होंगे कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिसमें अगर जो हमारा जो शब्द होता है वो उल्टा नहीं होता है, यानी कि जो हमारा ऐसे अगर हम दर्पण के सामने खड़ा होता है तो हमारा जो दाहिना हाथ अगर हिलाते हैं तो हमारा बायां हाथ हिलता है तो उसमें दिखता है। इसी प्रकार से हम अगर उसी कांच में अगर हम अपने अल्फ़ाबेट को देखते हैं जो हमारे ए बी सी डी हैं, तो कुछ ऐसे वर्ड्स होते हो जाते हैं जो हमारे उल्टे दिखाई देते हैं। जैसे हमारा सी बनाएंगे तो हमारा अगर हम सी इस प्रकार बनाते हैं तो दर्पण में देखेंगे सी हमारा इस तरह बनेगा, ठीक है। बी अगर हमारा इस प्रकार से होता है दर्पण में देखेंगे तो बी इस प्रकार से हमको दिखाई देगा, दिखाई देता है ना। उसी प्रकार से कुछ ऐसे शब्द हैं जिसको हम अगर दर्पण में देखते हैं तो सेम टू सेम ही रहता है, चेंज नहीं होता। जैसे कि हमारा ए है, अब ए को इस तरह बनाओ तो बी ए इस तरह इस तरह दिखाई दे, दिखाई देगा, चाहे ऐसे बनाओ तो भी हमारा ए इसी तरह दिखाई देगा, यानी दर्पण में ए सेम रहेगा। आई की बात कर लेते हैं तो आई भी हमारा सेम ही रहता है, कभी भी चेंज नहीं होता है दर्पण दर्पण में। तो हमारा कौन कौन से ऐसे शब्द हो गए, हमारा एच हो गया, एच में देखेंगे तो उसी प्रकार से दिखाई देगा। एम की बात करते हो एम में भी नहीं चेंज होगा। ओ में देखें तो ओ भी इसी प्रकार से रहेगा, टी हमारा उसी प्रकार से रहेगा, यू हमारा वैसे रहेगा, बी हमारा वैसे रहेगा, डब्लू हमारा वैसे रहेगा, एक्स हमारा वैसे रहेगा और वाई भी ऐसे ही दिखाई देता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये शब्द हमारे हो सकते हैं जो हमारे पास परिवर्तन प्रतीत नहीं होते जिसमें, तो इसको आप लिख सकते हैं कौन कौन से ऐसे वर्ड्स, कौन कौन से अल्फ़ाबेट्स हैं जिसमें आपके पार्श्व परिवर्तन नहीं होता है। प्रश्न नंबर चौदह, यदि आपतन कोण का मान तीस है तो परावर्तन कोण का मान कितना हो जाएगा? तो आपको पता है incident of angle I equal to angle R, यानी कि इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्ट रे दोनों का मान सेम होता है, यानी दोनों कोण सेम होते हैं। अगर आई तीस तीस डिग्री है तो हमारा आर भी थर्टी डिग्री हो जाएगा। तो हमको मालूम होता है आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, अतः परावर्तन का कोण का मान कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री हो जाएगा। लास्ट प्रश्न है इस चैप्टर का, प्रश्न नंबर पंद्रह, यदि आपतित किरण व समतल दर्पण के बीच बनने वाला कोण सिक्सटी डिग्री हो तो परावर्तन कोण का मान कितना होगा? पूछा गया आपतित किरण व समतल दर्पण के बीच बनने वाला कोण का मान कितना दे रखा है आपको, सिक्सटी डिग्री दे रखा है। तो आपसे पूछ रखा है परावर्तन का कोण का मान कितना होगा। तो हमको मालूम होता है incident I plus sixty equal to कितना होता है, नाइन्टी डिग्री के बराबर, क्योंकि ये समतल दर्पण की बात कर रहा है तो समतल दर्पण नाइन्टी डिग्री। फिर उसके बाद हमको एंगल ऑफ आई निकालना है इंसिडेंट, उसके बाद angle of I equal to कितना हो जाएगा आपका नाइन्टी माइनस का सिक्सटी, ये आपका थर्टी डिग्री। अब हमको पता होता है अगर एंगल ऑफ इंसिडेंट हमको पता चल जाता है तो angle incident equal to angle reflect, यानी कि आपतित कोण बराबर परावर्तित कोण। तो आपतित कोण का मान हमें तीस पता चल गया, उसी प्रकार से परावर्तित कोण कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री हो जाएगा। तो हमको कौन सा एंगल यहाँ पे दे रखा था, हम समझा देते हैं यहाँ पे थोड़ा सा फिगर के माध्यम से। ये आपका अभिलंब था, अब उसने बोला था ये आपकी इंसिडेंट रे हो गई निकली और ये आपकी परावर्तित रे निकली। तो हमको ए एंगल दिया अगर रहता है तो I equal to कितना हो जाता था, आर हो जाता था, अभिलंब के साथ बना हुआ कोण। पर अब की बार हमको ये समतल दर्पण, ये नीचे हमारा समतल दर्पण लगा हुआ है। अब समतल दर्पण की बात कर रहा है तो समतल दर्पण जो होगा हमारा, अब हमको ए एंगल दे रखा है, यानी ये एंगल हमको सिक्सटी दे, दे रखा है। चूँकि हमको पता था ये अभिलंब होता है, ये आपका सिक्सटी डिग्री है, ये टोटल हमारा कितना होता है, नाइन्टी डिग्री होता है, आपको मालूम है। अगर नाइन्टी में से सिक्सटी हम घटा देंगे तो एंगल ऑफ आई हमको निकल जाएगा। तो एंगल अगर आई निकल जाता है तो एंगल are हम आसानी से पता कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि आपतन कोण बराबर कितना होता है, परावर्तन कोण के बराबर। तो इस प्रकार से आपको पहले तो फिगर को समझ लेना है कि पूछा क्या गया है, कौन सा एंगल दे रखा है सबका। अगर दर्पण के साथ दे रखा है तो आपको ये दिए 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 रखा रहेगा, यहाँ पर भी सेम रहेगा दर्पण का। अब चाहे इधर से निकाल लीजिए, क्योंकि टोटल 90 डिग्री होता है, 90 में से अगर हमने 60 माइनस कर देते हैं तो हमको जितना आता है वही 30 डिग्री हमारा ये वाला आ जाता है। इस प्रकार से अगर आई पता कर लेंगे तो आर आपको पता चल जाएगा, आर पता कर लेंगे तो आई पता चल जाएगा, तो दोनों सेम ही होता है। तो कोई भी निकाल लीजिए, चाहे लेफ्ट हैंड साइड से निकाल लीजिए चाहे राइट हैंड साइड से निकाल लीजिए, दोनों के वैल्यू सेम आनी है। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। थोड़ा लेंथ, थोड़ा लेंथी चैप्टर हो गया था क्योंकि क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छे खासे थे इसमें से और बेहतरीन क्वेश्चन थे जो हर एग्जाम के लिए आप देखते होंगे, हर एग्जाम में आपके प्रकाश से एक प्रश्न, एक दो प्रश्न जरूर होते हैं, अनिवार्य रूप से वहाँ पे पूछे जाते हैं। हाँ, लास्ट में एक चीज़ हम बता देना चाहते हैं, जो आपका जो लेंस का जो इकाई होता है वो डायोप्टर होता है, वो यहाँ पे नहीं बताया गया है, तो डायोप्टर भी आप याद करेंगे। जो हमारा जो चश्मा यूज़ करते हैं उसका जो चश्मे में हम जो उसका लेंस का जो आवर्धन क्षमता जो हम बताते हैं, आवर्धन, आवर्धन क्षमता, उसको हम डायोप्टर में बनाते हैं, बताते हैं, ठीक है। तो उसको आप डी से इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो डी आप याद रखेंगे। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसको आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच पाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।